इन पाँच चीज़ों को भूल कर भी ना करे गरम, खाते ही बन जाती है जहर, कर सकती है आपको बीमार। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my channel Homie Tips. कई बार जल्दबाजी में हम सभी खाना गर्म करके खा लेते हैं। इसका सेहत पर गंभीर और उल्टा असर पड़ सकता है। यह हेल्थ के लिए हानिकारक हो सकता है। हेल्थ एक्सपर्ट के मुताबिक कई ऐसे फ़ूड हैं जिन्हें दोबारा से गर्म करके खाने से गंभीर नुकसान हो सकते हैं। इससे फ़ूड पॉइजनिंग जैसी समस्या हो सकती है। यहाँ हम आपको पाँच ऐसी चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें दोबारा गर्म करके नहीं खाना चाहिए। इसमें सबसे पहले आती है चाय। अगर चाय बनाकर ज़्यादा देर तक छोड़ देते हैं और फिर गर्म करके पीते हैं तो अपनी इस आदत को तत्काल बदल लीजिए, क्योंकि चाय ठंडा होने के बाद उसके पोषक तत्व ख़त्म हो जाते हैं। इसके बाद उसमें फंगस या फिर बैक्टीरिया भी पनप जाते हैं, जो सेहत को बुरी तरह नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं। दोबारा गर्म करके चाय पीने से पेट में खराबी, उल्टी, दस्त, ऐंठन और पाचन जैसी समस्याएँ हो सकती है। अगला है दोस्तों पालक। पालक से बनी चीज़ों को भी कभी भी दोबारा से गर्म करके सेवन नहीं करना चाहिए। पालक आयरन का अच्छा स्रोत होता है। जब इसे गर्म करते हैं तो ऑक्साइड में बदल कर सेहत के लिए हानिकारक बन सकता है। पालक को दोबारा गर्म करने पर नाइट्रोजेमिन नाम का तत्व पैदा होता है, जिससे पेट, फेफड़े और ब्रेस्ट कैंसर जैसी समस्याएँ हो सकती हैं। अगला है कुकिंग ऑयल। हेल्थ एक्सपर्ट के मुताबिक खाने का तेल दोबारा गर्म करके कभी भी नहीं खाना चाहिए। यह बेहद ही खतरनाक हो सकता है। जब तेल को दोबारा से गर्म किया जाता है तो उसमें मौजूद फैट ट्रांस फैट में बदल जाता है। ये सेहत के लिए नुकसानदायक है। इस तेल में हर तरह के एंटीऑक्सीडेंट ख़त्म हो जाते हैं जो कैंसर का कारण बन सकते हैं। इसके सेवन से पेट का कैंसर, लिवर कैंसर जैसी गंभीर समस्याएँ हो सकती हैं। अगला है मशरूम। मशरूम काफ़ी हेल्दी फ़ूड में आता है। इसके सेवन से कई तरह के फ़ायदे होते हैं। मशरूम में प्रोटीन की अच्छी मात्रा पाई जाती है, लेकिन इसे पकाने के तुरंत बाद ही खाना चाहिए। कभी भी मशरूम से बनी चीज़ों को दोबारा गर्म करके नहीं खाना चाहिए। इससे उसका प्रोटीन ख़त्म हो जाता है और पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचता है। अगला है चावल। चावल को भी कभी दोबारा से गर्म करके नहीं खाना चाहिए। यह हेल्थ को बुरी तरह नुकसान पहुंचाता है। हेल्थ रिपोर्ट्स के मुताबिक चावल को दोबारा से गर्म करने पर फ़ूड पॉइजनिंग की समस्या हो सकती है। चावल ठंडा होने पर उसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाता है, जो दोबारा से खाने पर सेहत को नुकसान पहुँचा सकता है। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।